चेंड़े सूपर किंग के फैंस के लिए बहुत ही अच्छी खबर सामने निकल के आ रही है और खास करके सुरेश रहना के फैन है तो आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर सामने निकल के आ रही है क्या है वो अच्छी खबर बताएंगे आप लोगों को आगे तो अ था उसनल लेजन बताया जा रहा था नीजी तोर पर का कारण है उसके पीछे ये कभी भी खुलाता नहीं किया गया था लेकिन रिसेंटले ही सुरेश रहना ने एक इंटर्व्यू दिया है जिसमें बहुत ही अच्छी ख़बर भी CSK के लिए सामनी लेकल के आई है साथी साथ तो तमाम बातों पर खुल करके अपना बयान दिये हैं क्यों क्यों वापस भारत लोट काये हैं तो आप लोगों को पूरी ख़बर हम दिस्तार से बताएंगे तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जो सुरेश रहना आईटल 2020 से बाहर हुए थे तो CSK ने बताया था कि यह उनका प्रस्टनल डिजन के कारण से जीजी फैसला है जिस पर सुरेश रहना ने कहा है कि मैं अपने परिवार के लिए वापस आया हूँ मेरे परिवार से बड़े कुछ नहीं है और इसे समय में मैं अपनी परिवार के साथ समय बिताना चाहता था वहीं अगर बात करें जो खबला रहा ही थी कि शुरेश रहना का महिंदर सिंग भाई माहिं भाई म्याली के साथ जग रहा हो गया है और कोई भी खेलारी एक छोटे से कारण के बज़े से पूरे बारक कर रुपया छोड़कर नहीं आ सकता है इसके पीछे एक करन था वह फैमली था मेरे लिए मेर आपस आया हूँ और जैसा कि आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि उनके फैमली में एक टेड़ेजिटी भी हुई है जिसमें उनके जो कुछ परिवार के सदस्य है उनका निधन हो गया है कुछ अज़ी क्रिटिकल अवस्था में है तो ये भी एक रिजन रहुँ है ज इसना जवाब देते हुए कहा कि एंसरी निवासन मेरे लिए पिता तुलिया है मेरे लिए वह पिता जैसे है तो उनका मैं बहुत ज़्यादा सम्मान करता हूं तो ये बात हुई सामने निकल का यह लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी ख़बर है और सबसे अच्छे ख़बर है सुरेश रहना अंतराष्ट किर्केट से समयास ले चुके हैं और आईपियल 2020 से बाहर हो चुके हैं लेकिन अभी भी प्रैक्टिस कर रहे हैं यानि कि इसका सीधा सीधा मतलब भी है कि वह आईपियल खेलने वापस यह जाओं और आप लोग मुझे वापस CSK के साथ देख सक यह जिसके बाद यह कयास लगा है जा रहे हैं कि जैसे ही सुरेश रहना का भारत में कुरिंटीन पिडियर्ट खत्म होगा जिसके बाद सुरेश रहना वापस से UAE के लिए रभाना होंगे वहाँ पर फिर से उन्हें 14 दिन कुरिंटीन रहना होगा क्योंगी UAE के गवर्में के साफ समय बिता रहे हैं और वापस सारी बादों को बीचार कर रहे होंगे कि उज़े वापस जाना चाहिए Öz Ooo को फिन खेलते देखेंगे टीव Tapi पर तो उनके لिए समय बिताना उतना आसान नहीं होगा तो साइब हमें आगे के दिन में CSK के लिए वापस सुरेश्रेना खेलते हुए नजल आए और सुरेश्रेना के ने उनके जगह पर किसी रिप्लेश्मेंट क्या भी एलान नहीं किया है और जो इंस्री निवासन का बयान था उसमें भी साफ को हैते कि कोई रिप्लेश्मेंट नहीं होगा तो अभी सारे विकल्प खुले हुए तो इस पर जैसे ही आगे कुछ अब्डेट आएगी हम अफ लोगों को जरूर बताएंगे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल लाइकन का बटन जरूर लवाए और विडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सभी सियस्के के फैंस और सुरेश रेनाग फैंस को यह अच्छी खुश कबर मिल पाए तो मिलेंगे बहुत जल्द न नमस्कार धन्यवाद